आज शेयर करेंगे आपके साथ मटन चटखारा बोटी फ्राई की रेसिपी। बनाने में ये रेसिपी बिल्कुल आसान है और जल्दी से बन भी जाती है। ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले मटन को प्रेशर कुकर में पका लेते हैं। तो आधा किलो मटन है ये, इसके मीडियम साइज़ के पीसेस मैंने कर लिए हैं, इसे डाल देते हैं। साथ ही इसके डाल देंगे एक छोटी प्याज रफली चॉप की हुई, एक चम्मच भरकर डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच भरकर डाल लेते हैं दही। दही से मटन की बोटियां एकदम सॉफ्ट और जूसी पककर रेडी होंगी। नमक मटन के हिसाब का डाल लेते हैं। मटन पककर सॉफ्ट हो जाए बस इतना ही पानी इसमें डालेंगे, तो करीब आधा कप पानी इसमें डाल लेते हैं। मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को, ढक देते हैं इसे। Boneless Mutton है इसलिए इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो 25 से 30 मिनट के लिए इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लेंगे, या फिर 4 से 5 सीटी आ जाए तब तक इसे पका लेंगे। ढक्कन हटाने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी इसमें रह गया है। अब फ्लेम को हाई कर लेंगे और ये सारा पानी सुखा लेते हैं। जैसे ही पानी सूखने लगे हल्के हाथों से इसे चलाते हुए पानी को सुखा लेना है। पानी जैसे ही सूख जाए इसे इसी तरह से छोड़ देंगे, इसे ठंडा हो जाने देते हैं। तब तक हम बना लेते हैं बोटी फ्राई के लिए मसाला। तो पहले लेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर कुटा हुआ धनिया, ज़ीरा लेना है भुना कुटा हुआ एक चम्मच भरकर, Chili Flakes लेंगे एक चम्मच भरकर, कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर ले लेते हैं एक बड़ा चम्मच भरकर, 1/4 चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच लेंगे गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच डाल लेते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट, एक पूरे नींबू का रस इसमें निचोड़ लेंगे या करीब 4 चम्मच नींबू का रस आप इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे ताकि ये अच्छा सा पेस्ट बन जाए। तो करीब 2 बड़े चम्मच मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये मसाला बनकर रेडी हो गया है। मटन हमने ठंडा करने के लिए रखा है, ये भी डाल देते हैं इसमें। मटन डालने के बाद मसाले को अच्छी तरह से मटन के ऊपर कोट कर लेंगे। सारा मसाला मटन पर अच्छी तरह से लग जाए। इसके बाद इसमें डाल लेंगे 2 बड़े चम्मच भरकर चावल का आटा। चावल के आटे से चटखारा बोटी बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी होती है। इसकी जगह आप चाहें तो कॉर्नफ्लावर या फिर मैदा भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ मैं, करीब 1 चुटकी, सिर्फ मसालों के हिसाब का। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डाल देते हैं। चावल के आटे को अच्छी तरह से बोटियों पर कोट कर लेंगे मिक्स करते हुए। इसे अब हम मैरिनेट करने के लिए नहीं रखेंगे, बस इसे झटपट से हम फ्राई कर लेते हैं। तो तेल यहाँ पर मैंने गरम कर लिया है मीडियम फ्लेम पर। गरम तेल में बोटियाँ डाल लेंगे। एक तरफ से इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, दूसरी तरफ भी इसे पलट कर पका लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर हम इसे 4 से 5 मिनट तक ही पकाएंगे, क्योंकि बोटी जो है वो एकदम नर्म और सॉफ्ट है। बस हमें कोटिंग को पकाकर क्रिस्पी कर लेना है। दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, बोटियाँ फ्राई हो जाए, इसके बाद मटन चटखारा बोटी को निकाल लेंगे सारा तेल ड्रेन करके। इसे सर्व करते टाइम इस पर थोड़ा सा चाट मसाला और नींबू का रस डाल लीजिए। बस मज़ेदार सी चटखारा मटन बोटी फ्राई की रेसिपी बनकर रेडी हो गई है।